तो पिछले सात दिन से मैं Realme 12 Pro को as a main phone use कर रहा हूँ। इन सात दिनों के अंदर दो बड़े बड़े से अपडेट भी आ चुके हैं और काफ़ी चीज़ें चेंज हुई हैं। वैसे ये फ़ोन आपको छब्बीस हज़ार रुपये में मिल रहा है और ऑफर्स वगैरह में ये फ़ोन आपको तेईस हज़ार रुपये के अंदर मिल जाएगा। तो क्या इस फोन को आपको लेना चाहिए? बहुत सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है। पहली बार इस चैनल पर आए हो तो मेरा नाम है प्राव, प्लीज सब्सक्राइब करना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है। देखो अनबॉक्सिंग आपने ऑलरेडी देख ली है, सब कुछ आपको बॉक्स के अंदर मिलता है, कुछ भी आपको अलग से नहीं खरीदना है। इवन कवर के अंदर हल्का सा टेक्सचर भी आपको मिलता है अंदर साइड में। इन सात दिनों में हल्का सा ही पीला पड़ चुका है, लेकिन हाँ प्रोटेक्शन इसकी काफी अच्छी है। तो एकदम से आपको नया कवर खरीदने की जरूरत नहीं है, ये जो बॉक्स के अंदर कवर है वो भी आपको अच्छी प्रोटेक्शन दे रहा है। अब देखो डिजाइन के अंदर ना दो रिएक्शन मिले इस एक हफ्ते के अंदर, किसी को बहुत अच्छा लग रहा है, किसी को बहुत खराब लग रहा है। काफी लोगों को ये कमेंट्स था कि Realme 11 Pro जैसा ये डिजाइन। अब देखो ये डिजाइन इसका साइड बाय साइड देखोगे ना तो आपको फील होगा कि भाई बहुत इंप्रूवमेंट हुई है। स्पेशली कैमरा मॉड्यूल के अंदर जो डिटेल्स हैं वो बहुत इंप्रूव हो चुकी है। ऑल्सो जो लेदर का टेक्सचर है ना, मुझे हल्का सा यहाँ पे बेटर फील हुआ, लेकिन ये फोन बहुत कंफर्टेबल फील होगा आपको, डिजाइन चाहे बाहर से कैसा भी लगे। देखो वेट तो 191 ग्राम तक पहुंच जाता है, लेकिन इस फोन के कर्व्ड एजेस हैं, कर्व्ड डिस्प्ले है, फोन हाथ में काफी अच्छा फिट हो जाता है। और ये जो ट्रेंड है ना फ्लैट डिस्प्ले का, I think वो बहुत खराब ट्रेंड है। ये जो कंफर्टनेस है ना वो वो फोन नहीं दे सकते। तो कंफर्टेबल ये फोन आपको बहुत फील होगा डिजाइन के अंदर। अब बिल्ड काफी लोग जानना चाहते हैं, पीछे लेदर फिनिश है, गिर के तो ये चीज टूटेगी नहीं, लेकिन यहाँ पे ये थोड़ा गंदा हो जाता है। देखो Realme 12 Pro का जो कलर है मेरे पास वो हल्का सा डार्क वाला कलर है, लेकिन इसमें एक लाइट कलर भी आपको मिलता है। अब देखो ये Realme 12 Pro Plus तो मैंने यूज नहीं किया तो लाइट कलर वो गंदा नहीं हुआ है, लेकिन ये डार्क वाला कलर जो है आप ध्यान से देखोगे जहां जहां गंदे हाथ लगे ना, ये डार्क कलर थोड़ा सा और डार्क हुआ है। हाथ में तेल ग्रीस जैसे काम अगर आप ज्यादा करते हो, अगर वो हाथ लगाते हो तो ये डार्क कलर ज्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए as compare to light colour. अब सामने यहाँ पे कर्व डिस्प्ले भी आपको मिलती है, उसकी भी काफी टेंशन है। तो देखो इस पे प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर मिलता है जो मैंने पहले दिन ही रिमूव कर दिया था। अब एक चीज मैं कहूंगा, स्क्रैच बिल्कुल नहीं आया, एक भी मेजर स्क्रैच यहाँ पे देखने को नहीं मिले इन सात दिनों के अंदर, तो वो अच्छी है बिल्ड। इवन मैंने इसको और स्क्रैच करने की कोशिश की, एक मैंने चाबी ली, उसके बाद रगड़ना शुरू कर दिया इस डिस्प्ले को एंड फिर चेक किया, फिर भी कोई मेजर स्क्रैच नहीं है। तो हाँ डिस्प्ले स्क्रैच के मामले में बहुत अच्छी है। अब काफी लोगों को बिल्ड की टेंशन है तो मैंने कवर लगा लिया फोन पे, जहां से आप कॉल वगैरह करते हो वहां से ड्रॉप करके देखा एंड फोन को कुछ भी नहीं हुआ। और इवन मैंने पॉकेट साइज से, जैसे पॉकेट वगैरह से फोन गिर जाता है, वहां से गिरा के देखा तो भी डिस्प्ले को कुछ नहीं हुआ। अब देखो ये प्रॉपर ड्रॉप टेस्ट नहीं है, लेकिन जैसे आप फोन यूज करने वाले हो, कवर के साथ फोन यूज करोगे तो हाँ उस मामले में डिस्प्ले की बिल्ड आपको काफी अच्छी मिलती है। इवन हैप्टिक्स भी जो है वो भी बहुत अच्छे हैं। यहाँ पे ओ हैप्टिक्स आपको मिलते हैं जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो। और वाइब्रेशन के अंदर कीबोर्ड्स वगैरह कुछ टाइप करते हो तो आपको डिफरेंस फील हो जाता है। वैसे फोन I P fifty to की रेटिंग भी लेके आता है तो नॉर्मल वाटर स्प्लैशेस से भी इस फोन को कुछ नहीं होगा। तो हाँ बिल्ड मुझे इन सात दिनों के अंदर काफी अच्छी लगी। अब देखो डिस्प्ले की बिल्ड की बात हो चुकी है तो डिस्प्ले की क्वालिटी की बात करते हैं। तो, तो सामने से आपको एक full H D plus curved OLED display आपको मिल रही है। यूट्यूब पे कंटेंट देखते हो, हल्के से इसकी डिस्प्ले जो है पंची कलर प्रोड्यूस करती है। वैसे यूट्यूब के अंदर ये फोर के में एच डी आर में वीडियो चला सकती है और वो पंची कलर्स की वजह से आपको डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी लगेगी। लेकिन आप फोटोज वगैरह जब आप एडिट करते हो तो आपको एक सेटिंग चेंज करनी पड़ेगी। यहाँ पे डिस्प्ले में जाना, स्क्रीन कलर मोड में जाना और वहां पे आपको एक सिनेमैटिक वाला ऑप्शन दिखेगा, उसे आपको सिलेक्ट कर देना है। क्योंकि कई बार आप फोटो एडिट करोगे तो वो आपको डिस्प्ले पे ऐसा फील होगा कि आपने बहुत ज्यादा कलर्स उसमें ज्यादा कर दिए।
लेकिन कहीं अपलोड करोगे और कोई दूसरा बंदा देखेगा तो उसको आपकी फोटो ना थोड़ी सी कलर्स उसमें कम फील होंगे। तो हाँ, ये सिलेक्ट कर दोगे, उसके बाद फोटो को एडिट करोगे, आपको अच्छी कलर एक्यूरेसी मिलेगी। अब वैसे इस डिस्प्ले में कोई टच इश्यूज वगैरह नहीं है, मैंने कॉर्नर्स एजेस से भी पकड़ के देखा तो भी कोई टच इश्यूज नहीं है। डिस्प्ले अच्छा काम कर रही है और स्मूथ भी है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का वैसे रिफ्रेश रेट ही सपोर्ट करती है और नॉर्मली आपको एक क्लिप दिखाऊं तो आपको फील भी नहीं होगा कि रिफ्रेश रेट ऊपर नीचे हो रहा है। हाँ, आप ध्यान से दिखाता हूँ आपको, तो ये नॉर्मली सिर्फ यूआई के अंदर ही वन ट्वेंटी हर्ट्ज सपोर्ट करती है। किसी और ऐप के अंदर जाओगे ना तो वो अपने आप ही नाइन्टी हर्ट्ज पे शिफ्ट हो जाती है। अब ऐसा नहीं है नाइन्टी हर्ट्ज भी आपको स्मूथ फील नहीं होगा, लेकिन हाँ भाई वन ट्वेंटी हर्ट्ज जितना स्मूथ नहीं होगा। और ये डिस्प्ले में आपको रिफ्रेश रेट के अंदर ध्यान रखना है। इसके अलावा फिंगरप्रिंट स्कैनर तो है डिस्प्ले के अंदर और बहुत फास्ट हर बार काम कर रहा है, नेक्स्ट लेवल स्पीड है। आउटडोर में लेके जाते हो, आउटडोर ब्राइटनेस भी इसकी बहुत अच्छी है, डायरेक्ट सनलाइट में भी यूज कर सकते हो। तो हाँ, डिस्प्ले आपको प्रीमियम जरूर फील होगी, कर्व डिस्प्ले है वो भी मस्त लगती है, लेकिन दो चीजों को आपको ध्यान रखना है। रिफ्रेश रेट के अंदर थोड़ा सा दिक्कत है और उसके बाद यहाँ पे पंची कलर्स हैं, तो आप फोटो एडिट करते हो थोड़ी सी सेटिंग वगैरह चेंज करनी पड़ेगी। उसके अलावा डिस्प्ले में कोई पंगा नहीं है, इवन साउंड क्वालिटी भी मस्त है। यहाँ पे आपको ड्यूल स्पीकर मिल रहे हैं, एक बॉटम में स्पीकर है, एक टॉप पे स्पीकर है। लाउडनेस मस्त है इस फोन की, इवन ये बेस भी प्रोड्यूस करते हैं एंड स्पीकर्स आपको बहुत मस्त फील होंगे। यहाँ पे वैसे कोई हेडफोन जैक नहीं है, लेकिन उसे थोड़ा सा एडजस्ट किया है। अगर आप कोई भी टी डब्ल्यू एस कनेक्ट करते हो इस फोन से, डॉल्बी एटमॉस इस फोन में ऑन हो जाता है। हाँ, ये डॉल्बी एटमॉस स्पीकर्स के लिए नहीं है, सिर्फ टी डब्ल्यू एस के लिए है, लेकिन टी डब्ल्यू एस की क्वालिटी इस फोन में बहुत मस्त लगेगी। तो हाँ, साउंड क्वालिटी में आप निराश नहीं होगे, फोन बहुत अच्छा है। इवन सॉफ्टवेयर के अंदर भी अच्छा काम किया है। देखो लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन पे चल रहा है ये फोन एंड्रॉइड 14 और लेटेस्ट ये रियलमी यूआई है रियलमी यूआई 5.0। लेकिन कुछ चीजों का आपको ध्यान जरूर रखना है। देखो यहाँ पे आपको काफी ब्लोटवेयर मिलता है जिन्हें आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। वैसे हॉट गेम्स और हॉट ऐप्स भी मिलते हैं जिन्हें आपको होल्ड करके रखना है, सेटिंग में जाना है, फिर ऑफ करना पड़ेगा। और ये भी कर लोगे तो कई बार नोटिफिकेशन वगैरह भी आ जाती है और उस पर क्लिक करके आप कंटिन्यू कर लोगे तो ये रियलमी यूआई आपको ट्राई कराएगी कि और ज्यादा ऐप्स आप डाउनलोड कर लो। तो हाँ, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एक बार कर लोगे स्किप वगैरह अनइंस्टॉल वगैरह, उसके बाद सॉफ्टवेयर बहुत स्मूथ आपको फील होगा। One of the most stable UI मुझे फील हुई, एनिमेशंस कमाल के हैं, रिस्पॉन्सिवनेस बहुत अच्छी है, सारे फीचर्स भी मिलते हैं, app lock, dual apps, app hide वगैरह करना है। इवन चुपके से Call Recording करनी है तो प्ले स्टोर से ओ डायलर डाउनलोड कर लेना, उसे डिफॉल्ट सेलेक्ट कर देना और उसके बाद आप चुपके से Call Recording भी कर सकते हो। तो हाँ, सॉफ्टवेयर के अंदर आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है वो अनइंस्टॉल वगैरह करने की और स्किप वगैरह करने की, थोड़ी चीजें ऑफ वगैरह करनी पड़ेंगी, लेकिन ये कर लोगे सॉफ्टवेयर बहुत स्टेबल आपको फील होगा। लेटेस्ट भी है, फीचर भी सारे हैं और हाँ, अपडेट प्रॉमिस भी है, दो मेजर आपको अपडेट मिलेंगे। वैसे अगर आपको ये वीडियो भी अच्छी लग रही है तो मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ ऐसी और अच्छी वीडियोस मिलेंगी, तो प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना, इससे ये वीडियो चल जाएगी। अब परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन का सिक्स जेन वन प्रोसेसर है। मैं जो फोन टेस्ट कर रहा हूँ उसमें एट जीबी रैम है और यूएफएस थ्री पॉइंट वन की यहाँ पे स्टोरेज मिलती है। पहले आप स्कोर्स देख लो, ये प्रोसेसर दो साल पुराना है लेकिन स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू से इसके एन टू टू ज्यादा आते हैं। अब स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू तो यार काफी नया फील हो रहा है और इससे पावरफुल होना चाहिए, लेकिन देखो ये ओवरक्लॉक्ड वर्जन ही है, सिक्स जेन वन का overclocked version seven S gen two है।
और नॉर्मल टास्क में सच में मैं आपको बताता हूँ, सात दिन के अंदर ये फोन बिल्कुल भी नहीं अटका। ऐप्स वगैरह जितने भी खोलते हो काफी जल्दी खुलते हैं और जो भी खोलते हो ना वो रैम में भी रहते हैं। एंड नॉर्मल टास्क में ये फोन बिल्कुल नहीं अटक रहा है एंड आराम से आप सारे नॉर्मल टास्क कर सकते हो। परफॉर्मेंस इस मामले में काफी सही है। इवन bgmi के अंदर भी ये फोन वैसे एचडीआर के अंदर एक्सट्रीम सपोर्ट करता है, लेकिन यही रिकमेंड करूंगा स्मूथ प्लस एक्सट्रीम में खेलना। एचडीआर में कहीं कहीं आपको फ्रेम ड्रॉप मिलता है, स्मूथ प्लस एक्सट्रीम में गेम प्ले बहुत स्मूथ हो रहा है, आपको बिल्कुल भी मेजर लैग फील नहीं होगा एंड गेम प्ले काफी अच्छा हो जाता है। इवन जायरो प्लेयर हो, जायरो के अंदर भी बिल्कुल डिले नहीं है एंड जायरो के साथ भी खेल सकते हो। ऑब्वियसली ये गेमिंग फोन नहीं है, लेकिन ये फोन ऐसा है कि अटकेगा नहीं। वैसे तो अगर आपको बहुत परफॉर्मेंस ही चाहिए और गेमिंग ही करनी है तो iQOO Neo 6, Poco F4 जैसे फोन चूज करने चाहिए, लेकिन एक बैलेंस्ड परफॉर्मेंस, क्योंकि हर कोई गेमर नहीं होता है और कभी कभार आपको अगर गेम खेलना है ये फोन आपको गेमिंग करा देगा, नॉर्मल टास्क में अटकेगा नहीं। अब कैमरा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कैमरा फोन की तरह ही बेचा जा रहा है, तो उसकी बात करते हैं। मेन कैमरा यहाँ पे फिफ्टी एमपी का है, थर्टी टू एमपी का टेलीफोटो है और एट एमपी का अल्ट्रावाइड है। देखो मेन कैमरा सोनी सेंसर है, दिन में यूज करते हो, डिटेल्स है, फेस के ऊपर भी डिटेल्स आपको मिलेंगी, क्लोथ्स के ऊपर भी डिटेल्स आपको मिलेंगी, सराउंडिंग में भी डिटेल्स मिलेंगी। इवन कलर्स भी अच्छे हैं, हल्के से पंची कलर है, दिखने में अच्छे लग रहे हैं। और इस कैमरे का एचडीआर वगैरह भी अच्छा है, पीछे सूरज वगैरह रखोगे तो भी ये कंट्रोल कर लेता है लाइट को। इवन लो लाइट के अंदर भी डिटेल्स आपको मिलती हैं, कलर्स अच्छे हैं, काफ़ी ब्राइट इमेजेस हैं, हल्के से स्किन टोन से गोरा करता है। और इस चक्कर में कई बार फेस पे जो डिटेल्स होती है थोड़ी कम हो जाती है गोरा करने के चक्कर में। अब ये काफ़ी लोगों को पसंद आती है, मैं ऑलरेडी गोरा हूँ थोड़ा सा, तो और गोरा जब होता हूँ थोड़ा खराब लग जाता है। इसके अलावा रात में भी इसे यूज़ कर सकते हो। अब जो थर्टी टू एमपी का टेलीफोटो है उससे आप टू एक्स और फोर एक्स भी कर सकते हो। तो मैं साइड बाय साइड आपको वन एक्स, टू एक्स और फोर एक्स वाली फोटो दिखाता हूँ। तीनों के अंदर आपको डिटेल फील होगी, कलर शिफ्ट भी आपको ज़्यादा फील नहीं होगा। लेकिन ह्यूमन सब्जेक्ट के अंदर जब आप वन एक्स, टू एक्स और फोर एक्स करते हो तो वन एक्स, टू एक्स बहुत अच्छे हैं। फोर एक्स के अंदर जो फेस पे डिटेल है वो हल्की सी कम हो जाती है और स्किन टोन्स हल्के से ट्राई करता है गोरे हो जाए। वैसे ये फोन ट्वेंटी एक्स तक भी जूम कर सकता है, तो मैं आपको फोर एक्स, टेन एक्स और ट्वेंटी एक्स की भी फोटो दिखाता हूँ। एंड हाँ, कोई टेक्स्ट वगैरह की आप दूर जाके फोटो खींचोगे तो वो टेक्स्ट आप रीड कर पा रहे हो। ऑब्वियसली अगर आपको टेलीफोटो यूज करना है तो टू एक्स और फोर एक्स बेस्ट रहेंगे, उसके ऊपर जाओगे तो डिटेल कम हो जाएगी, लेकिन टेक्स्ट वगैरह कहीं दूर से रीड करना है तो वो यूज कर सकते हो। और मून फोटोज वगैरह भी खींचनी है तो ट्वेंटी एक्स में खींच सकते हो। कुछ इस तरीके से आएंगी, बहुत खास नहीं है लेकिन हाँ खींच पाओगे। अब वैसे टू एक्स और फोर एक्स करके मैंने रात में भी फोटोज खींची थी एंड ये भी देख लो कि आपको डिटेल यहाँ पे भी मिलेगी, लेकिन फोर एक्स के अंदर जो फेस पे डिटेल है वो कम हो जाती है, बट ओवरऑल ब्राइट इमेजेस है एंड यूज कर पा रहे हो। वैसे बेस्ट यूज तो पोर्ट्रेट फोटोज के अंदर ही होगा, तो पोर्ट्रेट फोटोज लेते हो आपको एज डिटेक्शन अच्छा मिलेगा। टू एक्स करके ही पोर्ट्रेट शॉट्स ले सकते हो, यहाँ पे फोर एक्स का ऑप्शन नहीं है, लेकिन टू एक्स के अंदर भी हल्की सी जूम की हुई पोर्ट्रेट शॉट्स आपको पसंद आएंगे। इवन लो लाइट के अंदर भी टू एक्स पोर्ट्रेट शॉट्स मैंने खींचे थे एंड वो भी यूज करने लायक है। बेस्ट नहीं है क्योंकि डिटेल्स काफी सॉफ्ट हो रही है, लेकिन यूज कर पा रहे हो, काफी ब्राइट इमेजेस है। तो हाँ, मेन कैमरा और टेलीफोटो काफी यूजफुल है इस फोन में, लेकिन एट एमपी का जो अल्ट्रा वाइड है वो इतना कुछ खास नहीं है। यहाँ पे एच डी आर कंट्रोल भी, जैसे लाइट कंट्रोल जिसे कहते हैं, कई बार इमेजेस काफी डार्क आ जाती हैं डिटेल्स नहीं है, कलर्स भी काफ़ी बेकार आते हैं। एंड ये जो एट एमपी का अल्ट्रावाइड है वो इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन हाँ वीडियो क्वालिटी के अंदर भी थोड़ा सा कंसर्न है। मैंने ये दो बार टेस्ट किया, दो अपडेट आने के बाद फिर से टेस्ट किया है और स्टेबिलिटी नहीं है। आप वन एक्स, टू एक्स और फोर एक्स तीनों से वीडियो बना सकते हो और अच्छी बात है कि फोर के थर्टी एफ पी एस में वीडियो बन जाती है तीनों से। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत है यहाँ पे स्टेबिलिटी नहीं है। इवन वन एक्स के अंदर भी नहीं है और टू एक्स के अंदर भी नहीं है, फोर एक्स के अंदर भी नहीं है। एक जगह खड़े होकर भी जब मैंने वन एक्स, टू एक्स और फोर एक्स में फुटेज शूट की तो हल्का हल्का सा यहाँ पे भी शेकीनेस है। यहाँ पे मैं भी मूव नहीं हो रहा और कैमरा भी मूव नहीं हो रहा, लेकिन स्टेबिलिटी इतनी कुछ खास नहीं है। स्टेबल फुटेज बनानी है तो आपको टेन एटी पे शूट करना पड़ेगा सिक्सटी एफ पी एस में, एंड यहाँ पे स्टेबिलिटी मिलती है बट वो फोर के वाली डिटेल्स नहीं मिलती। तो फोटोज के अंदर तो मेन कैमरा और जो टेलीफोटो है वो अच्छा काम कर रहा है, लेकिन वीडियो के अंदर आपको निराश करेगा और अल्ट्रा वाइड भी निराश करेगा। अब सिक्सटीन एमपी का जो सेल्फी कैमरा है, अच्छी लाइट कंडीशन में यूज करोगे आप, अगेंस्ट द सन भी खींचोगे तो भी एच डी आर इसमें अच्छा काम कर रहा है। डिटेल्स मुझे हल्की सी सॉफ्ट फील हुई, फिर भी यूज करने लायक है, बहुत खराब डिटेल नहीं है। स्किन टोन्स आपको अच्छी मिल रही है। लो लाइट के अंदर भी इमेजेस थोड़ी ब्राइट आ जाती हैं, लेकिन डिटेल्स यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा कम हो जाती है, स्पेशली सराउंडिंग के अंदर, और काफ़ी नॉइज भी आपको फील होती है। एंड ये उतना यूजेबल नहीं है, मतलब इमेजेस ब्राइट तो है बट उतनी ज़्यादा डिटेल्स फील नहीं हो रही है, नॉइज काफ़ी ज़्यादा आपको दिखती है, दिखने में उतनी अच्छी नहीं लग रही है। तो हाँ, रात में सेल्फी कैमरा इतना अच्छा नहीं है, दिन में आप इसे यूज कर सकते हो। वीडियो बनाते हो टेन एटी पी का ही सपोर्ट है, एंड यहाँ पे भी आपको स्टेबिलिटी नहीं मिलती। तो हाँ, वीडियो के अंदर तो ये फोन पूरा ही अजीब सा ही काम कर रहा है, स्टेबिलिटी आपको गायब ही मिलती है। वैसे सारी फोटोज मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दी, आप खुद जाकर भी देख सकते हो। मेन कैमरा टेलीफोटो मस्त काम कर रहा है, सेल्फी कैमरा दिन में यूज कर सकते हो, वीडियो में ओके ओके है। अब नेटवर्क के अंदर फोन ने मस्त काम किया। ये फाइव जी फोन है, फाइव जी प्लस भी दिख रहा था यहाँ पे, फोर जी प्लस भी ये फोन सपोर्ट करता है। सिम स्लॉट वैसे ऐसा दिया है जहाँ पे आप दो सिम यूज कर सकते हो, यहाँ पे एस डी कार्ड कोई ऑप्शन नहीं है। कॉल क्वालिटी बहुत मस्त रही, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे नीचे भी एक माइक है, ऊपर भी एक माइक है, दो माइक दिए गए हैं। प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी डेडिकेटेड है, मतलब हर बार कान पे लगाओगे हर बार कॉल के दौरान ये बंद होगा। एक्सपीरियंस अच्छा है उसका भी, इवन बैटरी का भी एक्सपीरियंस अच्छा है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आपको मिलती है, सिक्सटी सेवन वोल्ट का ये चार्जर बॉक्स में देता है। फोर्टी फाइव मिनट्स के अंदर ही ना ये फोन जीरो से हंड्रेड चार्ज हो जाता है। चार्जिंग टाइम मस्त है, इवन बैटरी लाइफ भी मस्त है। सात घंटे का मुझे स्क्रीन ऑन टाइम मिल गया, इवन गेमिंग के साथ भी बैटरी लाइफ बिल्कुल निराश नहीं करेगी। आप ये स्टेट्स ध्यान से देख लेना, रोक के भी आपको अच्छा आइडिया मिल जाएगा। और हाँ, बैटरी लाइफ आपको निराश नहीं करेगी। इवन आइडल ड्रेन की भी टेंशन नहीं है, अपने आप ये फोन ज़्यादा ड्रेन नहीं होता है। रात को जैसे मैं 19% छोड़ के सोया था, नेट ऑन था यहाँ पे 5G वाला, और सुबह जब उठा तो 16% हुआ। तो हाँ, बैटरी लाइफ भी इस फोन की अच्छी है। अब आखिरी में यही सवाल बचता है कि क्या इस फोन को आपको लेना चाहिए। तो छब्बीस हज़ार के हिसाब से मेरे हिसाब से ये फोन थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा हो गया। आई थिंक नॉर्मली ये फोन ना चौबीस पच्चीस हज़ार के बीच में आना चाहिए था, उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए था। लेकिन ऑफर्स के अंदर ये जो फोन है तेईस हज़ार का जो मिल रहा है वो फोन काफ़ी सही हो जाएगा। दो मुझे नेगेटिव फील हुए, अगर ये फोन तेईस हज़ार के अंदर ये फोन आपको मिल जाता है एंड वीडियो स्टेबिलिटी से आपको इतनी टेंशन नहीं है तो ये फोन आपके लिए बना है। होप ऐसी वीडियोस आपको पसंद आती हो, सिंपल, ताकि आप आसानी से समझ सको और अपना डिसीजन ले सको। तो मैं ऐसी वीडियोस बनाऊंगा और भी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर कर देना। फोन को लेकर कोई सवाल रह गया तो कमेंट सेक्शन में पूछना। मिलते हैं आप लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.